बांग्लादेश और वियतनाम जैसे देशों में खरीदारों से भारतीय कपास की लगातार मजबूत मांग के कारण कॉटन कैंडी की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। हालांकि वैश्विक बाजार में यार्न की सुस्त मांग के बीच सुस्त मिलिंग मांग के कारण तेजी की कीमतों पर ब्रेक लगती दिखाई दी है। ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में बेहतर फसल की संभावनाओं का भी कीमतों पर असर पड़ा है। अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति ने अगले सीजन 2024 से 25 के लिए कपास उत्पादक क्षेत्र, उत्पादन, खपत और व्यापार में बढ़ोतरी का अनुमान लगाया है। वही कम उत्पादन और बढ़ती खपत के कारण 2023 से 24 में भारत के कपास स्टॉक में लगभग 31 परसेंट की गिरावट आने की उम्मीद है, जो तीन दशकों में सबसे निचले स्तर पर पहुंच जाएगा। दूसरी और 2024 से 25 के लिए भारत का कपास उत्पादन 2 प्रतिशत घटकर 25.4 मिलियन 480 पाउंड गांठ होने का अनुमान है। हालांकि प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में यार्न और कपड़ा मांग में सुधार के कारण मिल खपत में दो प्रतिशत की वृद्धि होने की उम्मीद है। वहीं दूसरी ओर चीन में कपड़ा और परिधान उत्पादों की उच्च घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय मांग के कारण मई 2024 से 25 के लिए कपास का आयात 2.4 मिलियन मीट्रिक टन होने का अनुमान है। ऐसे में बाजार जानकारों का मानना है कि विदेशी बाजारों में मांग में बढ़ोतरी के चलते कीमतों में तेजी बन सकती है। Bureau report, market times TV.